हेलो दोस्तो स्वागत है आपका इस यूट्यूब चैनल पर दोस्तो ये बुक मैंने आज ही फ्लिप कार्ट से मंगाया है जिसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा वहां से आप बाई कर सकते हो तो देखिए अगर आप इंगलिस बोलना सीखना चाहते हैं और आप अगर इंगलिस बोलने में मेरी तरह intermediate है जैसे मैं क्या हूँ मैं तो बोल देता हूं लेकिन मुझे थोड़ा time लगता है बोलने में और मुझे आता सब है लेकिन मैं बोल जब बोलना चाहता हूं तब नहींग बोलबाता हूं तो वैसे टाइप के हैं तो ये बुक आपको ब आप देख सकते हैं जिसमें लिखा है डेली यूज इंग्लिश सेंटेंस आम बोल चाल के अंग्रेजी वाक्या इसमें क्या है 100 प्लस लेसंस है और 5000 से उपर सेंटेंस है जो की हिंदी इंग्लिश और खास कर कि ये SMS लेंग्वेज जिसको आफ इंग्लिश लेंग्वेज भी कह देख सकते हैं उसमें बना हुआ है विट डिक्स डिक्समजी के साथ इसमें दिया है तो चलिए मैं आपको पूरा ये इंग्लिश वाले की तरफ से है जिनका ये की यूट्यूब चैनल भी है वो बहुत ही अच्छा इंग्लिश सिखाते हैं तो चलिए मैं आपको पूरा इस में आज इसका रिब्यू करता हूं देखे ये बुक का पीछे का देख सकते हैं आप यहां पर 15 वर्सों का अनुभाव साकार रूप इसमें लिखा गया है और यह इनका वेब साइट है इसमें नीचे कुछ इसमें अपने उन्होंने वन मिलियन प्लस रिडर्स जो की लिखा है जैसा की देख सकते हैं यहां पर और इन्होंने लिखा है कि यहां पर वीडियो लेक्शर और पेंड्राइव इनका जो है वो अभिलेवल है और आप इस वेब साइट पर जाकर उसको भी मंगा सकते हैं इसका प्राइज देख सकते हैं यहां पर 260 लिखा है लेकिन मुझे फ्लेप कार्ट से यह 240 में मिला है यहां पर लिका इंगली स्किए अपने मोबाइल पर यूट्यूब पर सर्च करिये और फिरी सब्सक्राइब करिए तो अभी तक आपने अपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी जाकर सब्सक्राइब कर लें और इसमें वह होती है अच्छा योट्यूब चैनल अर्म का सब चलिए पहला पेज देखते हैं पहला पेज में क्या है अब यह कौन है यह तो मुझे नहीं पता अब इसमें सब्सक्राइब कुछ काम का नहीं है इसमें क्या दिया है मैं आप शभी का EnglishWale.com की इस पुस्तक में स्वागत करता हूं इस पुस्तक को Spoken English Guru YouTube चैनल के शचम बारत मिशन की योजना के तहट बनाया गया है अधित्यराणा ने यह लिखा है अब देखिए इसमें फर्स्टेपर आप देख सकते हैं सबसे अच्छा खाष्य तो मुझे इसका यह लेंगविज लगा जैसे आप देख रहे हैं यह English language कपड़े शुखा दो यह English language में पुट दे क्लोथ टू ट्राई दूसरा आलू छिल दो पील आफ दो पोटेटोस यह क्या लिखा है आज आपका पहला दिन है आपको रोज एक पार्ट पूरा करने की यादत बनानी होगी अगर आपको English grammar के नियम अच्छे से पता है तो यह आपको अत्रिक तलाब देगा लेगिन अगर नहीं पता है तो शिर्फ वाक्यों को उसी तरह से याद कर लीजिए जिस तरह से बताया जाए और जब भी मौका मिले अपनी रोजाना की पात्चित में परियोग करें सुब कामना है आपके शाथो आदित तिशर है देखिए जैसे यह फर्स्ट होगया सेकेंड डे में भी वैसे ही है जैसे देखिए मैं दिल्ली से आ रहा हूं I am coming from डेली तो वैसे वैसे करके यह 14 स्टे है इसमें जैसे देख सकते हैं मेरे शाथ आओ बी विथ मी ऐसे करके इसमें यही पुरा दिया गया है कि नंटे देखिए जैसे यह देख लिए मैंने बाल कटवाए I got the hair cut तो अगर आप आपको इंगलीस में सब आता है लेकिन आप कुछ अंटेंस बनाने में दिक्कत होती है तो इस बुक को आप खरीद सकते हैं और डेली इसको अधर टाइम बास भी इस बुसको इस बुक को यूज कर रखते हैं देखिए डिक्संडरी भी यहां पर दिया है इनका इंगलिश हिंदी डिक्संडरी है यहां पर मीनिंग्स सारे दिये गए हैं और और तो कुछ नहीं है बस बुक में यही सब हैं अगर आपको अच्छा लगे तो डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दिया है आप वहां से इस बुक को खरीद सकते हैं क्लिक करकर एमाजन या फ्लेप कार्ट पर यह अविलेबल है तो जाहिए इस बुक को खरीदिये डिस्क्रिप्शन में लिंक है धन्यवाद वीडियो अच्छा लगे तो जरूर लाइक करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करिए